जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों आज हम आप लोगों को बताएंगे गणित का वायरल पेपर। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी class 10th में हैं और 2024 में एग्ज़ाम देने वाले हैं, कब देने वाले हैं? 2024 में। और आप सभी जानते हैं कि आपका जो है वो फाइनल डेट आ गया है कि गणित का जो फाइनल एग्ज़ाम है वो कब से है? 16 फरवरी से है, ठीक है। और जो भी स्टूडेंट अभी तक गणित में कुछ भी नहीं पढ़े हैं और 16 फरवरी को आप लोग सोच रहे हैं कि एग्ज़ाम देने के लिए तो जाएंगे लेकिन सर इसमें ऑब्जेक्टिव कैसा रहेगा, सब्जेक्टिव क्या पूछा जाएगा, बिल्कुल आप लोग डर रहे हैं। तो अब आप लोगों को डरना नहीं है क्योंकि हम आपके साथ हैं और गणित का वायरल पेपर लेकर आ गए हैं, ठीक है। कमज़ोर से कमज़ोर स्टूडेंट जो अभी तक बिल्कुल कुछ भी पढ़े नहीं हैं गणित में, ठीक है, तो मेरे साथ जुड़ जाइए। गणित का वायरल पेपर जितना भी करा रहे हैं सभी वायरल पेपर को ज़रूर करके जाइएगा, ठीक है। और इस बार आप भी इस बार आप भी गणित में 95% मार्क्स अचीव करके आइएगा, ठीक है। 100 में 100 आप लोग बनाकर आइएगा, ये बात हमेशा ध्यान रखिए, ठीक है। गणित ही एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप 100 में 100 कर सकते हैं, ठीक ना। चलिए तो हम इससे पहले वाले वीडियो में 1 से लेकर 30 तक क्वेश्चन कंप्लीट कर दिए हैं। जितना भी मैथ्स का 16 फरवरी का वायरल पेपर है वो सारा वीडियो जरूर देख लीजिए जाकर। अगर यहाँ से ये क्वेश्चन कर लेते हैं तो समझिए 16 फरवरी को जो आप एग्जाम देने के लिए जाइएगा 16 फरवरी को, वहाँ पर आप एक भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आइएगा, ठीक है ना। चलिए अब बाकी आप लोगों का काम है पढ़ना नहीं पढ़ना, मेरा जो काम है वो हम कर रहे हैं, आप लोगों को वायरल पेपर करवा रहे हैं, ज़रूर पढ़िए एग्जाम में जाने से पहले, ठीक है ना। चलिए तो शानदार ट्रिक के साथ ऑब्जेक्टिव शानदार कॉन्सेप्ट के साथ समझाएंगे आप लोगों को, मेरे साथ बने रहिए। क्वेश्चन नंबर 31 है आपके सामने, कह रहा है कि यदि अल्फा बीटा, ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि यदि अल्फा बीटा द्विघात समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स प्लस टू बराबर जीरो के मूल हैं, तब एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा का मान क्या होगा। दोस्तों ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है और हम आपको कह रहे हैं बार बार, अगर यहाँ से क्वेश्चन करके जाते हैं वायरल पेपर तो जो फाइनल एग्जाम दीजिएगा 16 फरवरी को, एक भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आइएगा, ठीक है ना। ईमानदारी से अगर आप तैयारी करके जाते हैं तो। चलिए तो सबसे पहले कैसे करना है इस क्वेश्चन को समझिएगा। इस क्वेश्चन को बनाने के लिए सबसे पहले इसको पहले आप सॉल्व कर लीजिए। इसका आप एलसीएम निकालिए तो एलसीएम आपका क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस बीटा बट्टा अल्फा इंटू बीटा, ये हो जाएगा आपका, ठीक है। अब आप क्या कीजिए, अल्फा प्लस बीटा का मान यहाँ से निकाल लीजिए। तो अल्फा प्लस बीटा बराबर आप सभी जानते हैं कि माइनस बी बाय ए होता है, क्या होता है, माइनस बी बाय ए, ठीक है। अब माइनस बी क्या है, एक्स का जो गुणांक है यानी कि माइनस आठ हो जाएगा। ए कितना है, ए थ्री है यानी एक्स स्क्वायर का गुणांक हो गया। अब क्या निकालना है, alpha into beta, alpha into beta यहाँ से निकाल लीजिए। अल्फा इंटू बीटा आपका क्या हो जाएगा, सी बाय ए। सी कितना है, तो ये जो अचर रहता है ये सी होता है दो बट्टा ए हमारा वही होता है एक्स स्क्वायर का गुणांक, ये निकल गया। अब ये दोनों जो वैल्यू हम निकाले हैं यहाँ पर दो बट्टा तीन माइनस आठ बट्टा तीन, इसको क्या कीजिए आप इसमें रख दीजिए। कैसे रखना है ध्यान दीजिए।
अल्फा प्लस बीटा हम निकाले हैं माइनस आठ बट्टा तीन, तो माइनस आठ बट्टा तीन कर दीजिए। अब बट्टा है ना, बट्टा को हम लिखेंगे तो नीचे से उलट जाएगा, दो बट्टा तीन है तो ये हो जाएगा तीन बट्टा दो, ठीक है। बाकी यहाँ पर भी रख सकते हैं आप लोग, चेक कर लीजिए। थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, दो से काटेंगे दो चौका आठ हो जाएगा। तो यहाँ पर जो निकला कितना निकला, माइनस चार निकला, कितना निकला, माइनस चार, और यही आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को ओ एम आर में रंग देना है, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव काफ़ी आसान पूछा जाएगा गणित में, जितना भी क्वेश्चन करा रहे हैं ईमानदारी से सारा क्वेश्चन जरूर करके जाइएगा, ठीक है। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, कह रहा है यदि द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो में विभक्तकर का मान शून्य से बड़ा है तो मूलों की प्रकृति क्या होगी। देखिए इसी को हम विवेचक भी बोलते हैं, इसी को हम विभक्तकर भी बोलते हैं, ठीक है ना। दोनों हमारा बराबर ही है, एक ही चीज का दो नाम हो गया। तो हमसे पूछ रहा है कि जो विभक्तकर है यानी विवेचक का मान जो है वो शून्य से बड़ा है। आप सभी जानते हैं विवेचक कहते हैं डी को। अब डी का मान अगर शून्य से बड़ा होगा, ध्यान दीजिए, डी का मान अगर शून्य से बड़ा होगा तो ये जो हमारा प्रकृति होगा, मूलों की प्रकृति जो होगी वो आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा वास्तविक और असमान हो जाएगा। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, क्या हो जाएगा, वास्तविक होगा और क्या हो जाएगा, असमान हो जाएगा। समझ रहे हैं ना, ये क्या हो जाएगा, वास्तविक और असमान। इस तरह से ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए 16 फरवरी भूलिएगा नहीं दोस्तों, गणित का वायरल पेपर जरूर करके जाइए, क्वेश्चन यहीं से लड़ेगा। अगर ये क्वेश्चन कर लिए तो समझिए 2024 में जो 16 फरवरी को गणित का पेपर दीजिएगा वो पेपर आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए, लेकिन ईमानदारी से जितना भी क्वेश्चन बता रहे हैं सभी को रिविजन कर लीजिएगा। कह रहा है समांतर श्रेणी zero comma six, one comma one point seven, two point eight, three point nine का सार्वंतर क्या होगा। आप सभी जानते हैं सार्वंतर किसको कहते हैं, डी को। अब डी बराबर आप सभी को क्या करना है, ये जो दूसरी संख्या है उसमें से पहली संख्या माइनस कर दीजिए। दूसरी संख्या है 1.7, माइनस करना है 0.6। अब आप लोगों को घटाने के लिए तो आता ही होगा, 1.7 में से 0.6 को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, 1.1 हो जाएगा, ठीक है। और यही आपका क्या हो गया, बिल्कुल सही जवाब। तो देख लीजिए इस तरह से ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है 1.1, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 34 है आपके सामने, काफी शानदार क्वेश्चन है। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा समांतर श्रेणी में है, यानी कौन समांतर श्रेणी का मतलब हो गया कौन एपी में है, ठीक है, ये आपको पहचानना है। एपी में क्या होता है दोस्तों, ये सार्वंतर यानी कि डी वन जो है वो बराबर होता है डी टू के, डी टू बराबर होगा डी थ्री, यानी कि ये जो सार्वंतर होता है ना, ये एपी का नियम होता है। अगर कोई एपी है, कोई अगर से जो पद दिया गया है अगर एपी में है तो उसका अंतर समान होगा, ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर जो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा वो आपका हो जाएगा, देख लीजिए चार में से दो को माइनस करेंगे तो कितना होगा दो, आठ में से चार माइनस करेंगे चार, क्या अंतर समान आ रहा है? यहाँ पर दो चार, ये ऑप्शन ए तो होगा नहीं। ऑप्शन बी को चेक करते हैं, माइनस छः में से माइनस करेंगे कितना, दस, तो यहाँ पर आ जाएगा कितना, प्लस का चार। फिर दो में से माइनस करेंगे पहली संख्या, अगला में से पिछला वाला घटाना है तो यहाँ पर आ जाएगा प्लस चार। फिर दो में से माइनस दो करेंगे तो दो दो चार आ जाएगा। यानी हम देख रहे हैं कि अंतर हमारा क्या है, यहाँ पर सभी जगह समान आ रहा है, ठीक है। तो अंतर अगर समान आ रहा है तो ये हमारा एपी में है, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, काफ़ी शानदार क्वेश्चन है। और देखिए आप लोगों को ऑब्जेक्टिव के लिए बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, ये गणित का जो वायरल पेपर करा रहे हैं इसको जरूर करके जाइएगा और देखिएगा आप गणित में पचास में पचास सही करके आइएगा, ठीक है ना। चलिए क्या रहा है कि यदि चार बट्टा पाँच कॉमा एक कॉमा दो किसी समांतर श्रेणी के तीन क्रमागत पद हैं तो ए का मान क्या होगा। समझिएगा दोस्तों, काफ़ी शानदार क्वेश्चन है। इसमें आपसे ये बोला गया है कि ये हमारा एपी है, ये क्वेश्चन में बोला गया है कि अगर ये एपी में तीन पद दिया गया है क्रमागत पद तो ए का मान क्या होगा। आप सभी जानते हैं अगर ये एपी में है तो इसका अंतर क्या होगा, समान होगा, यानी कि डी वन जो है वो बराबर होगा डी टू, डी टू, ठीक है। चलिए अब हमको क्या करना है, पहले हमको निकालना है डी वन, ठीक है। डी वन कैसे निकलेगा ध्यान दीजिए, तो डी वन हमारा निकलेगा, ये तीन पद दिया गया है तो दूसरा पद में से पहला पद माइनस करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा ए माइनस चार बट्टा पाँच, ठीक है। और ये हो गया डी वन, अब बराबर होना चाहिए किसके, डी टू के, तो डी टू हमारा क्या हो जाएगा, फिर यहाँ क्या करेंगे, अगला पद में से यानी दो में से ए को माइनस करेंगे तो दो में से ए माइनस करेंगे। ये हमारा एपी में नियम होता है, ये दोनों बराबर होता है, ठीक है। अब क्या करते हैं, ये माइनस में जो ए है इसको क्या करते हैं, बराबर के इस साइड लाते हैं, तो माइनस ये तो ए है ही, ये माइनस वाला ए इधर आएगा तो प्लस में ए हो जाएगा, बराबर दो इधर है ही, ये माइनस में चार बट्टा पाँच है, बराबर के उस साइड ले जाएंगे तो प्लस में चार बट्टा पाँच हो जाएगा। ए ए कितना हो गया, ये ए ए हो गया दो ए बराबर पाँच दूनी दस, चार कितना हो गया चौदह बट्टा पाँच। अब दो से कैंसिल कर लीजिए, दो सत्ते चौदह होता है, ए बराबर हमारा निकल गया सात बट्टा पाँच, कितना निकल गया सात बट्टा पाँच, और यही आपका क्या हो गया बिल्कुल सही जवाब। देखिए सात बट्टा पाँच कहाँ पर दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब होगा, ठीक है, क्लियर है ना। चलिए उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अब कहीं पर भी आप लोगों को दिक्कत हो रहा है, इतना समझाने के बावजूद भी अगर आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग कमेंट कीजिएगा कि किस क्वेश्चन में आपको समझ में नहीं आया। कह रहा है कि यदि समांतर श्रेणी का एनवां पद जो है, एनवां पद कितना है, थ्री एन प्लस फाइव है, तो इसका सार्वांतर क्या होगा। तो सार्वांतर निकालने के लिए सबसे पहले हम एपी बनाएंगे, ठीक है। एपी कैसे बनेगा ध्यान दीजिए, पहले एनवां पद बोला है ना, तो एन बराबर आप अपने मन से एक दो तीन इस तरह से ले सकते हैं। हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक एपी बनाएंगे। एपी कैसे बनेगा ध्यान दीजिए, अब एन का जो मान है ये एक लेंगे और इसमें रखेंगे, ठीक है।
तो एन का मान एक लेंगे तो यहाँ पर होगा तीन एकम तीन और पाँच कितना आठ, दो रखेंगे तो तीन दूनी छः पाँच ग्यारह, फिर तीन रखेंगे तीन तीन नौ पाँच कितना हो जाएगा नौ पाँच चौदह, यानी इसी तरह से हमारा एपी बनेगा। पहले ये चेक कीजिए कि ये एपी है। अब एपी कैसे है तो अंतर समान होना चाहिए, ग्यारह में से आठ जाएगा तीन, ठीक है, चौदह में से ग्यारह जाएगा तीन, यानी अंतर समान है। तो हम कहेंगे यहाँ पर डी जो हो जाएगा कितना हो जाएगा ग्यारह माइनस आठ यानी कि तीन, और यही आपका क्या हो जाएगा सार्वांतर, ऑप्शन क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। सार्वांतर कितना निकल गया तीन, और हमसे सार्वांतर पूछ रहा था, ठीक है ना। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए काफी शानदार क्वेश्चन है। कह रहा है समांतर श्रेणी पांच कॉमा सात कॉमा नौ कॉमा ग्यारह का कौन सा पद उनतीस है। अब कौन सा पद यानी कि एन का मान पूछ रहा है, तो आप सभी जानते हैं कि ये उनतीस क्या है हमारा ए एन है, पाँच क्या है ये हमारा ए है, और डी हमारा क्या होता है तो डी हम जानते हैं कि दूसरी संख्या में से पहली संख्या घटाते हैं, यानी कि सात में से पाँच माइनस करेंगे तो दो हो जाएगा, ठीक है ना। अब हम आपको एक फॉर्मूला बताए थे, ए एन बराबर हमारा एक फॉर्मूला आता है A plus N minus one into D, ये आता है। ए एन कितना है उनतीस है, तो रख दीजिए उनतीस बराबर ए कितना है फाइव, तो फाइव, एन का मान नहीं मालूम है रहने दीजिए, डी का मान कितना है दो। अब उनतीस में से इस पाँच को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। चौबीस बराबर क्या हो जाएगा एन माइनस वन इंटू दो, दो से काट लीजिए ये बारह बार में कट जाएगा, तो इधर बच गया आपका बारह, इधर बच गया एन माइनस वन। अब माइनस का एक इधर लेकर आएंगे तो एन बराबर क्या हो जाएगा बारह प्लस एक, यानी एन बराबर आ जाएगा तेरह, यानी कि तेरहवां पद जो है वो हमारा कितना है उनतीस है, और यही हमारा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तेरहवां पद देख लीजिए ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को रंग देना है, ठीक है ना। चलिए एपी से हर साल क्वेश्चन भर भर के पूछा जाता है और इसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा, बिल्कुल भी आप लोगों को घबराना नहीं है, ठीक है ना। अड़तीस नंबर क्वेश्चन क्या रहा है कि यदि किसी समांतर श्रेणी का सातवां पद चार है एवं सार्वांतर यानी डी कितना है माइनस चार, तो उसका प्रथम पद क्या होगा। देखिए पहले तो यहाँ दे दिया है कि सातवां पद कितना है चार, इसका मतलब है कि A plus six six D जो है वो चार है, ठीक है। समझिए ये सातवां पद का मतलब हुआ ए प्लस सिक्स डी बराबर कितना है चार है, ठीक है, ये दे दिया है। डी हमको भी दे दिया है कितना है डी माइनस चार है। ए पूछ रहा है तो डी का मान इसमें रख दीजिए, ए निकल जाएगा। कैसे, ध्यान दीजिए, ए प्लस सिक्स गुना डी का मान कितना है माइनस चार बराबर इधर चार हो जाएगा। ए बराबर क्या आ जाएगा चार, ये तो बराबर का चार है। अब यहाँ पर छः चौका चौबीस होगा, माइनस में बराबर के उस साइड लेकर जाएंगे प्लस में चौबीस हो जाएगा, तो ए बराबर कितना आ जाएगा अट्ठाईस, कितना आ जाएगा अट्ठाईस आ जाएगा। और यही आपका क्या हो गया बिल्कुल सही जवाब, ऑप्शन नंबर डी जो है आप लोगों को ओ एम आर में रंग देना है। क्लियर है ना। चलिए इसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोगों को बिल्कुल नहीं घबराना है, ये सारा ऑब्जेक्टिव कर लीजिए। 16 फरवरी को आप लोग ऑब्जेक्टिव एक टू जेड करके आइएगा, ठीक है, एक भी छोड़ के नहीं आइएगा। कह रहा है यदि किसी समांतर श्रेणी में ए अठारह माइनस ए चौदह बराबर बत्तीस है तो उस समांतर श्रेणी का सार्वांतर क्या होगा, यानी कि डी का मान क्या होगा, ठीक है। चलिए समझते हैं क्वेश्चन को। ये ए अठारह का मान का मतलब क्या हुआ, मतलब ए प्लस सत्रह डी, ठीक है, ए प्लस सत्रह डी माइनस ए चौदह का मतलब क्या होगा, एक पद पीछे करके लेना है, ए प्लस तेरह डी बराबर कितना है, बत्तीस है, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं कैसे, देखिए ये हो जाएगा ए प्लस सत्रह डी, ब्रैकेट से बाहर निकालेंगे तो माइनस हो जाएगा ए और माइनस तेरह डी बराबर बत्तीस, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसको काट लेते हैं, ए से ए तो कट गया, प्लस में माइनस में है तो कटेगा। अब सत्रह डी में से ये प्लस में है ये माइनस में है, तो सत्रह डी में से तेरह डी माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, चार डी आ जाएगा, ठीक है। चार डी बराबर कितना, बत्तीस, फोर डी, चार से काटेंगे चार आठ है बत्तीस, यानी कि डी का मान कितना आ गया आठ, और यही आपसे पूछ रहा था सार्वांतर क्या होगा, तो आठ आएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, चालीस नंबर क्वेश्चन है, काफी शानदार क्वेश्चन है। क्या रहा है कि एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार plus dot dot plus N बराबर क्या होगा। आपसे हम क्या दें कि एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच plus dot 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 सत्रह प्लस सत्रह बराबर क्या होगा, यानी इसका योग निकालना है, ठीक है, सबको जोड़ना है। तो आप इसको जोड़ने के लिए बैठ जाइएगा तो बहुत समय लग जाएगा। हम मानते हैं सत्रह तक आप लोग निकाल लीजिएगा, लेकिन इसी में अगर मान लीजिए हम तीन सौ तक दे देते तो क्या आप निकाल लेते? मतलब निकाल लेते लेकिन समय लगता है। लेकिन इसका एक तरीका क्या है, देखिए ये जब कभी भी इस तरह से दे दे कि जब एक से लेकर एन तक का योग बोले निकालने के लिए, तो आपको एक फॉर्मूला लगाना है, और वो फॉर्मूला क्या है, वो फॉर्मूला है आपका n into n plus one by two, ठीक है। और यही आपका क्या होता है, योग निकालना है, एक से लेकर एन तक का योग, ठीक है। अब इस तरह से देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अब ये एन क्या है, तो एन जो है ये सत्रह तक दिया गया है, तो सत्रह हमारा एन हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसको सॉल्व कर लीजिएगा, सत्रह गुना सत्रह प्लस एक अठारह हो जाएगा, नहीं तो इस तरह से आप लोग निकाल लीजिएगा। ये हमेशा याद रखिएगा, एक से लेकर एन तक का जब भी योग बोले निकालने के लिए तो आपको ये फॉर्मूला लगाना है, n into n plus one by two, यहाँ से योग निकल जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है आपके सामने, काफी शानदार क्वेश्चन है। क्या रहा है कि प्रथम दस विषम प्राकृतिक संख्या का योगफल है। अब प्रथम विषम दस प्राकृतिक संख्या का योग आप लोग लिख भी सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि दस के बदले यहाँ पर पचास भी दे दे तो कहीं पर दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन देने का एक ही मतलब है कि आपको एक फॉर्मूला याद होना चाहिए, और वो फॉर्मूला हमारा क्या है, ध्यान दीजिएगा, वो फॉर्मूला है हमारा एन स्क्वायर, ठीक है। जब कभी भी आपको बोल दे कि विषम मतलब प्रथम दस विषम प्राकृतिक संख्या का योगफल निकालने के लिए तो एन स्क्वायर निकालना है। एन का मान अगर दस बोल रहा है तो दस का स्क्वायर कर दीजिए, दस का स्क्वायर क्या हो जाएगा एक सौ, तो इसका मतलब हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा एक सौ, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा। अगर मान लीजिए इसी जगह पर दस के बदले अगर दे देता कि प्रथम पचास, प्रथम पचास विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग, तो आप क्या करते पचास का स्क्वायर निकालते, ठीक है। तो पचास का स्क्वायर क्या हो जाता है पच्चीस सौ, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाता। तो इस तरह से आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्या है फॉर्मूला है, याद रखिएगा, कितना भी बड़ा पूछ दें आप लोग आराम से निकाल लीजिएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बयालीस है, काफी शानदार क्वेश्चन है, जवाब दीजिएगा। और 16 फरवरी को दोस्तों ध्यान रखिएगा आप लोगों का फाइनल एग्जाम है, गणित का फाइनल पेपर है, और ये जो क्वेश्चन हम बता रहे हैं ये गणित का वायरल पेपर है। एक बार ये पेपर कर लिए तो समझिए आप 16 फरवरी वाला पेपर कर लिए हैं, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। अब जो स्टूडेंट गणित से डरते हैं आपको डरना नहीं है, क्योंकि सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कॉन्सेप्ट वाइज कॉन्सेप्ट आपको हम सॉल्व कराते हैं। कह रहा है कि वाई अक्ष से बिंदु जो है ए सात कॉमा आठ की दूरी है। अब ये दूरी क्या होता है ध्यान दीजिएगा दोस्तों, वाई अक्ष से जो बिंदु दिया रहता है वो हमारा क्या होता है, वो वाई अक्ष से दूरी जो है ना वो वाई निर्देशांक जीरो होता है, ठीक है। तो वाई निर्देशांक जीरो होगा, इसका मतलब एक्स का मान क्या है सात है, तो सात हमारा क्या हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। वाई अक्ष से कोई भी बिंदु जो होता है उसका निर्देशांक हमेशा जीरो होता है, ये चीज ध्यान रखिएगा। यानी वाई जीरो हो जाएगा तो बचेगा क्या, एक्स बच जाएगा, एक्स हमारा सात है तो सात आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, काफी सिंपल सा क्वेश्चन रहता है, छोटा छोटा क्वेश्चन है और आप लोग आराम से समझिए कॉन्सेप्ट को तो सारा क्वेश्चन बना के आइएगा। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि बिंदु माइनस पाँच कॉमा माइनस तीन जो है ये किस पाद में स्थित है। तो आप लोगों को हम बताए थे एक ग्राफ बनाकर इस तरह से, ठीक है, हम बताए थे कि ये हमारा प्लस होता है, ये माइनस होता है, ये प्लस होता है, ये माइनस होता है, ठीक है। पहला वाला हमारा क्या होगा प्लस प्लस, दूसरा क्या हो जाएगा प्लस माइनस, तीसरा हमारा हो जाएगा माइनस माइनस, और ये हो जाएगा हमारा माइनस प्लस। लेकिन यहाँ पर बिंदु में जो संख्या दिया गया है उसमें चिन्ह देखिए क्या है, पहला में भी माइनस है, दूसरा में भी माइनस है, तो ये माइनस माइनस वाला हो गया ना, तो माइनस माइनस वाला किसमें आता है तीसरा में, ठीक है, तीसरा घर में आता है, तो ये हमारा हो जाएगा तृतीय पाद हो जाएगा, ठीक है, तृतीय पाद ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर इसी में मान लीजिए आपको दे दिया जाता कि बताइए कि माइनस और माइनस सेवन और ये फाइव, तो आपका जवाब क्या आता, तो सबसे पहले इसको हम निकालते, पहला वाला तो माइनस में है, दूसरा वाला प्लस में है, तो देखिए माइनस प्लस किसमें है, माइनस प्लस यहाँ पर फोर्थ में है, यानी चतुर्थ पाद में हो जाता, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाता, ठीक है ना। इस तरह से आपको समझना है, ये ग्राफ इंपोर्टेंट है, यहाँ से चार क्वेश्चन बन सकता है, इस ग्राफ को जरूर याद कर लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, काफी शानदार क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक्स अक्ष का समीकरण क्या है। ध्यान दीजिए, एक्स अक्ष का जो समीकरण होता है वो y बराबर जीरो होता है। क्या होता है, y बराबर जीरो होता है। ऑप्शन नंबर बी आपको याद रखना है, ठीक है। अब इसके लिए हम ग्राफ पर चलेंगे तो कहीं ना कहीं आप लोग का समय यहाँ पर ज़्यादा निकल जाएगा, ठीक है। इसलिए याद रखिएगा y अक्ष का जो समीकरण होगा, सॉरी x अक्ष का जो समीकरण होगा वो y बराबर जीरो होगा और y अक्ष का समीकरण x बराबर जीरो होगा, ठीक है। तो x पूछे तो y जीरो, y पूछे तो x जीरो। सिंपल सा आपको इतना समझना है और कुछ नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर है पैंतालीस। यहाँ पर क्या रहा है कि बिंदु P जो है माइनस छः कॉमा आठ की मूल बिंदु से दूरी क्या होगी। जब हम आपको बताए थे, देखिए अगर मेरा क्लास आप मैथ्स का देखते हैं रेगुलर तो आपको पता होगा कि मूल बिंदु क्या होता है, जीरो कॉमा जीरो, ठीक है। अब जब कभी भी इस तरह से बोल दे, कोई बिंदु दे दे, जैसे यहाँ पर दे दिया गया है P एक बिंदु है माइनस छः कॉमा आठ, मूल बिंदु से दूरी पूछ रहा है। मूल बिंदु से जब भी दूरी पूछे तो आपको सब कुछ भूल जाना है, d बराबर आपको लगाना है, चूंकि दूरी हमारा d होता है, जो दिया है वो दोनों संख्या का क्या करना है, स्क्वायर करके जोड़ देना है। माइनस छः का स्क्वायर कर लीजिए और क्या है आठ का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ से क्या आ जाएगा, छः का स्क्वायर छत्तीस होता है, आठ का स्क्वायर चौंसठ होता है, छत्तीस और चौंसठ कितना हो जाएगा, सौ आ जाएगा। और सौ को जब हम रूट से बाहर निकालेंगे तो दस इकाई हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर दूरी पूछ रहा है तो इकाई में होता है दस इकाई, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों क्वेश्चन नंबर इकतीस से लेकर पैंतालीस तक समझा दिए हैं, यानी कि इसमें हम पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। अब मैथ्स बना रहे हैं, ज़्यादा क्वेश्चन आपको हम बताएंगे तो आपके दिमाग के ऊपर से निकल जाएगा। पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन हम रेगुलर बताते हैं, अगर ये पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन आप समझ जाते हैं और इसका एक बार रिवीजन कर लेते हैं, ध्यान दीजिए, अगर एक बार आप लोग रिवीजन कर लेते हैं तो फिर आप लोगों को मैथ्स में सौ में सौ लाने से कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है ना। और सोलह फरवरी भूलना नहीं है, सोलह फरवरी को आप सभी का फाइनल पेपर है सोलह फरवरी को, और ये सोलह फरवरी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो ये क्लास ज़रूर करके जाइएगा। मैथ्स में आप लोग, गणित में आप भी सौ में सौ करके आइएगा, ठीक है ना। तो आप लोगों को हम एक ही काम कहेंगे करने के लिए, जितना भी क्वेश्चन बता रहे हैं सभी का क्विक रिवीजन कर लीजिए, ठीक है। और फिर उसके बाद आप लोगों को आगे पढ़ाई करना है। तो आगे का जो भी इसमें क्वेश्चन है छियालीस से लेकर आगे, वो अगले वीडियो में हम आप लोगों को बता देंगे। पहले इसको कंप्लीट कर लीजिए, एक बार रिवीजन कर लीजिए, फिर आप लोग अगला वीडियो देखने के लिए तैयार रहिएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं दोस्तों सारा चीज़ समझ गए होंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए, क्योंकि आप लोगों को वहाँ पर सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ मिलेगा और साथ ही साथ आपको एग्जाम के समय में काफ़ी मदद मिलने वाली है, ठीक है। अब टेलीग्राम ग्रुप आपको कैसे ज्वाइन करना है, तो टेलीग्राम का नाम क्या है, जो चैनल का नाम है XYZ math trick, ठीक है, XYZ MATH TRICK आप लोगों को सर्च करना है टेलीग्राम पर, आप लोगों को मिल जाएगा, लोगो देख लीजिएगा, ठीक है, और वहाँ पर आप लोग को ज्वाइन हो जाना है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग सारा चीज़ समझ गए होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।